दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, तीन साल में दो लाख युवाओं को रोजगार के लिए ट्रेनिंग का लक्ष्य। झारखंड सरकार ने झारखंड के युवाओं को निःशुल्क तकनीकी और रोजगार परक प्रशिक्षण देने के लिए मुख्यमंत्री सारथी योजना शुरू की है। योजना के प्रथम चरण में आगामी तीन वर्षों में दो लाख युवाओं को रोजगार परक ट्रेनिंग देने का लक्ष्य तय किया गया है और इसके लिए कुल बाईस करोड़ की राशि खर्च की जाएगी। झारखंड प्रशासनिक सेवा के 16 अधिकारियों का तबादला। झारखंड प्रशासनिक सेवा के 16 अधिकारियों का स्थानांतरण पदस्थापन किया गया है। पदस्थापन की प्रतीक्षा में रहे बंका राम को दुमका का जिला आपूर्ति पदाधिकारी बनाया गया है। सिमरिया चतरा के कार्यपालक दंडाधिकारी अजय भगत को भूमि सुधार उप समाहर्ता बरही बनाया गया है। इसी तरह स्वास्थ्य विभाग के उप सचिव दीपू कुमार को जमशेदपुर का विशिष्ट अनुभाजन पदाधिकारी जेपीएससी के उप सचिव कमलकांत गुप्ता को धनबाद का अपर जिला दंडाधिकारी बनाया गया है। झारखंड में लंपी वायरस से बचने के लिए आठ दशमलव नौ लाख वैक्सीन। भारत के कई राज्यों में लंपी वायरस ने गौवंशीय पशुओं, खासकर गायों में तबाही मचाई है। झारखंड में यह अधिक मारक साबित नहीं हुआ है। इसके बावजूद झारखंड के छह जिलों में लंपी स्किन डिजीज की पुष्टि हो चुकी है और लगभग बारह पशुओं की मौत लंपी डिजीज से हुई है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा, शिक्षक नियुक्ति के लिए बनेगी नियोजन नीति। झारखंड के शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने पचास हजार शिक्षकों की बहाली पर कहा कि इसके लिए नियोजन नीति बनेगी, जैसे बिहार में नीति बनी हुई है। बिहार में जो नीति बनी है उसमें केवल बिहार के लोगों को ही शिक्षक में बहाली होती है। सभी राज्यों की स्थानीय नीति है, केवल झारखंड की नहीं बनी है। नियोजन नीति स्पष्ट होगी झारखंड के लिए, जिसका 1932 का खतियान होगा वह झारखंडी होगा। झारखंड के तीन स्कूलों को मिला राष्ट्रीय स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा शनिवार को झारखंड के तीन विद्यालयों को स्वच्छ विद्यालय राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया। दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सुभाष सरकार ने विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों को यह पुरस्कार प्रदान किया। जिन विद्यालयों में यह पुरस्कार मिला उनमें पश्चिमी सिंहभूम के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय नोआमुंडी, रांची के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय सोनाहातू तथा पूर्वी सिंहभूम के Tata workers union high school Kadma शामिल हैं। इन सभी विद्यालयों को ओवरऑल श्रेणी में पुरस्कार मिले हैं। देश भर के कुल उनचालीस विद्यालयों को स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार मिला, जिनमें तीन झारखंड के शामिल हैं। प्रत्येक स्कूलों को पुरस्कार के रूप में साठ हजार रुपये प्राप्त हुए हैं।
नगर निकाय चुनाव में प्रत्याशियों की खर्च सीमा तय। झारखंड राज्य निर्वाचन आयोग ने नगर पालिकाओं के निर्वाचन के संबंध में प्रत्याशियों के खर्च की सीमा निर्धारित कर दी है। इसमें आबादी के अनुसार महापौर, अध्यक्ष और वार्ड पार्षद का चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों के लिए अलग अलग राशि निर्धारित की गई है। प्रत्याशी चुनाव परिणाम की घोषणा की तारीख से 30 दिनों के अंदर खर्च का लेखा जोखा जमा करना होगा। प्रत्याशियों को इसमें खर्च की मूल प्रति समर्पित करनी होगी। झारखंड में अब ईडी के रडार में सरकारी अधिकारी, लटकी जांच की तलवार। सीएम hemant soren से ईडी की पूछताछ के बाद अब जांच सरकारी अधिकारियों की ओर मुड़ सकता है। अवैध खनन के मामले में अब सरकारी अधिकारियों से पूछताछ की जा सकती है। सीएम hemant soren से पूछताछ के क्रम में जो जवाब सामने आए हैं, उस आधार पर सरकारी कर्मचारी, संबंधित विभाग और वरिष्ठ कर्मचारियों से पूछताछ की तैयारी चल रही है। राजधानी रांची में शिक्षकों का हल्ला बोल, सीएम आवास के लिए किया कूच। अपनी पुरानी मांगों को लेकर अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ के बैनर तले हजारों शिक्षक मोराबादी मैदान रांची पहुंचे। शिक्षक अपनी चार सूत्री मांगों के साथ सीएम आवास का घेराव करने जा रहे थे, लेकिन रास्ते में ही पुलिस ने उन्हें बैरिकेडिंग लगाकर रोक दिया। उसके बाद तमाम शिक्षक वहीं धरने पर बैठ गए। सरकार के खिलाफ नारेबाजी नारेबाजी करते नजर आए। इन शिक्षकों की जो चार सूत्री मांग है, उनमें सबसे पहली मांग है कि उनसे शिक्षण के अलावा गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्त किया जाए। जनगणना, मिड डे मील या फिर दूसरे सर्वेक्षण कार्यों से इन्हें अलग रखा जाए। बता दें कि शिक्षकों ने अपनी मांगों को रखने के लिए चार चरणों का एक आंदोलन चलाया है। इसके एक चरण में शिक्षकों ने कई सांसदों, विधायकों को मांग पत्र सौंपा था। सात दिसंबर से शुरू होगा संसद का शीतकालीन सत्र। संसद का शीतकालीन सत्र सात दिसंबर से शुरू होकर 29 दिसंबर तक चलेगा। इस दौरान तेईस दिनों में सत्रह बैठकें होंगी। केंद्रीय संसदीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने शुक्रवार को इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अमृतकाल के दौरान चल रहे सत्र में विधायी कार्य और अन्य विषयों पर चर्चा होने की संभावना है। वहीं रचनात्मक बहस होने की उम्मीद है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने शुक्रवार को ट्वीट करते हुए बताया कि संसद का शीतकालीन सत्र 7 दिसंबर 2022 से शुरू होगा और 29 दिसंबर तक चलेगा, जिसमें 23 दिनों में सत्रह बैठकें आयोजित की जाएंगी। जोशी ने आगे कहा कि अमृत काल के बीच चलने वाले इस सत्र के दौरान विधायी कार्यों की चर्चा के साथ साथ अन्य मुद्दों पर चर्चा होने की संभावना है। बता दें कि आमतौर पर शीतकालीन सत्र का आयोजन नवंबर में शुरू किया जाता रहा है, लेकिन 2014 के बाद से ऐसा कई दफा देखा गया है कि शीतकालीन सत्र दिसंबर महीने में आयोजित किए गए हैं।
देश में कोरोना संक्रमण के मिले पाँच सौ छप्पन नए मामले। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस संक्रमण के पाँच सौ छप्पन नए मामले सामने आने से देश में अब तक संक्रमित हो चुके लोगों की संख्या बढ़कर चार करोड़ छियालीस लाख अड़सठ हजार पाँच सौ तेईस हो गई है। वहीं उपचाराधीन मरीजों की संख्या दो सौ बावन मामलों की गिरावट के साथ छः हजार सात सौ बयासी रह गई हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से शनिवार को सुबह आठ बजे जारी अद्यतन आंकड़ों के अनुसार संक्रमण से सत्रह और मरीजों के जान गंवाने से मृतकों का आंकड़ा बढ़कर पाँच लाख तीस हजार पाँच सौ सत्तर हो गई हैं। इन सत्रह मामलों में वे पंद्रह लोग भी शामिल हैं जिनके नाम संक्रमण से मौत के आंकड़ों का पुनर्मिलान करते हुए केरल ने वैश्विक महामारी से जान गंवाने वाले मरीजों की सूची में जोड़े हैं। आंकड़ों के अनुसार देश में अभी तक कुल चार करोड़ इकतालीस लाख इकतीस हजार एक सौ इकहत्तर लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं, जबकि कोविड नाइन्टीन से मृत्यु दर एक दशमलव एक नौ प्रतिशत है। अद्यतन आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना वायरस संक्रमण के उपचाराधीन मरीजों की संख्या घटकर छह हजार सात सौ बयासी रह गई है, जो कुल मामलों का शून्य दशमलव शून्य दो प्रतिशत है। आईआरसीटीसी की नई पहल, अब हर रेलवे स्टेशन पर मिलेगा स्थानीय खाना। भारतीय रेलवे अब लोगों की परेशानी को पूरी तरह से खत्म करने जा रहा है। रेल यात्रा के दौरान अब आप जिस क्षेत्र से गुजरेंगे उस क्षेत्र का स्थानीय खाना आपके सामने परोस दिया जाएगा। आईआरसीटीसी ने क्षेत्रीय व्यंजन के साथ मौसमी और त्योहार के समय मिलने वाले स्पेशल खाने की भी व्यवस्था की है। अब हर बड़े स्टेशन और वहां का क्षेत्रीय फूड तो मिलेगा ही, साथ में उस क्षेत्र की वस्तुएं भी मिलेंगी, जिसके लिए अलग से स्टॉल लगाए जाएंगे। यही नहीं, अगर कोई शुगर की बीमारी से ग्रसित है तो उसके लिए शुगर फ्री भोजन, बच्चों का आहार, बाजरा आधारित व्यंजन सहित स्वास्थ्यवर्धक खाने की भी व्यवस्था की जाएगी। इस पहल के लिए सक्षम प्राधिकारी ने निर्देश जारी किए हैं, जिसमें जिन प्रीपेड ट्रेनों में कैटरिंग शुल्क यात्री किराए में शामिल है, उनके लिए मेन्यू का निर्धारण आईआरसीटीसी द्वारा पहले से अधिसूचित टैरिफ के भीतर किया जाएगा। इसके अलावा इन प्रीपेड ट्रेनों में भोजन के अलग अलग व्यंजनों और एमआरपी पर ब्रांडेड खाद्य पदार्थों की बिक्री की भी अनुमति होगी। इकतीस दिसंबर से पहले निपटाएं किसान ये काम, वरना नहीं मिलेंगे दो हज़ार रुपये। अगर आप पीएम किसान योजना के लाभार्थी किसान हैं तो आपके लिए ये खबर जरूर जरूरी है। सरकार की ओर से कहा गया है कि इकतीस दिसंबर से पहले किसानों को अनिवार्य तौर पर ई केवाईसी वेरिफिकेशन करवाना होगा।
ऐसा नहीं करने वाले किसानों को योजना की अगली किस्त प्राप्त करने में मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। बता दें कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को साल में तीन किस्त में दो हजार रुपये की राशि दी जाती है। तय समय समय अनुसार साल की पहली किस्त एक अप्रैल से इकतीस जुलाई, दूसरी किस्त एक अगस्त से इकतीस नवंबर और तीसरी किस्त एक दिसंबर से इकतीस मार्च के बीच जमा होती है। अब इस ट्रेन में यात्रियों को नहीं मिलेगा आरएसी टिकट। अब आप कम किराए में गरीब रथ एक्सप्रेस में एसी में सफ़र नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कम किराए में एसी सफ़र का आनंद प्रदान करने वाली देश की चर्चित ट्रेन गरीब रथ एक्सप्रेस में आरएसी सीट की सुविधा खत्म कर दी गई है। इसलिए अब यात्रियों को आरएसी सीट नहीं मिलेगी। गरीब रथ ट्रेन में आरएसी टिकट के साथ यात्रा करने वाले यात्रियों से लगातार मिल रही शिकायतों के बाद भारतीय रेलवे बोर्ड ने यह बड़ा फैसला लिया है। भारतीय रेलवे बोर्ड के इस फैसले के बाद गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन में अब केवल कंफर्म सीट ही दी जाएगी। बता दें कि थर्ड क्लास एसी वाली गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन का किराया बाकी ट्रेनों की थर्ड क्लास एसी कोच के किराए के लगभग तैंतीस प्रतिशत कम होती है। अब बिना टेस्ट दिए बनवा सकेंगे ड्राइविंग लाइसेंस। अगर आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो अब आप बिना टेस्ट दिए ही आसानी से ड्राइविंग लाइसेंस बनवा सकेंगे। भारत में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना सबसे चुनौतीपूर्ण काम में से एक है। केंद्रीय सड़क राजमार्ग और परिवहन मंत्रालय द्वारा लागू नए नियमों के अनुसार ड्राइविंग परमिट के लिए अब आप ड्राइविंग स्कूल जा सकते हैं। ड्राइविंग स्कूल में आप अपना नाम दर्ज करवाएं, स्कूल में दाखिला लेकर ड्राइविंग सीख सकते हैं। इसके बाद आपको परीक्षा के आधार पर ड्राइविंग स्कूल से एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इस सर्टिफिकेट को परमिट पेपर के साथ रखना होगा। इसके बाद आपको किसी भी तरह के ड्राइविंग टेस्ट से नहीं गुजरना पड़ेगा। इससे आपको आसानी से ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाएगा। इससे न सिर्फ आपका वक्त बचेगा, साथ ही लंबी लाइन में खड़े होने से राहत मिलेगी।